So guys आज हमारे पास रॉयल एनफील्ड की classic 350 का Madras Red Colour वेरिएंट जो कि न्यूली लॉन्च किया गया है classic 350 में। और आप सभी को पता है कि 2024 के नए अपडेट में रॉयल एनफील्ड कंपनी ने अपनी classic 350 में कई सारे नए कलर वेरिएंट के साथ में नए फीचर्स के साथ बाइक को लॉन्च किया है। और आज के इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस बाइक के बारे में देंगे, जिसमें इसकी प्राइस से लेकर इसके फीचर्स सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा, तो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। सबसे पहले आप प्राइस के बारे में जान लीजिए तो Madras Red Colour वेरिएंट का प्राइस आपको काफी कम देखने को मिलता है। जितना आपको जोधपुर ब्लू कलर वेरिएंट का प्राइस मिलता है, वही सेम प्राइस आपको Madras Red Colour वेरिएंट की भी मिलती है। करंट में इसकी एक शोरूम प्राइस आपको one lakh ninety nine thousand five hundred rupees ex showroom price मिलेगी प्रयागराज यूपी की। और कंप्लीट ऑन रोड प्राइस के लिए आप अपना बजट रख लीजिएगा two lakh forty five thousand to two lakh fifty thousand rupees. दो लाख पैंतालीस से दो लाख पचास हजार रुपए के बीच में कंप्लीट ऑन रोड प्राइस मिल जाएगी प्रयागराज यूपी की। अगर फीचर्स की बात करें तो फ्रंट के ब्रेक में आपको डिस्क ब्रेक मिल जाएगा। 300 हंड्रेड mm डिस्क की साइज रखी गई है with twin piston floating caliper के साथ में, और इसमें आपको डुअल चैनल एबीएस का सपोर्ट मिल जाता है। तो फ्रंट और रियर दोनों में ही एबीएस का सपोर्ट मिल जाएगा, नो डाउट ब्रेकिंग आपकी काफी बेहतर हो जाती है। फ्रंट का टायर आपको 100 बाई 90 का 19 इंच का ट्यूब टायर देखने को मिलेगा। इस चीज का गौर कर लीजिएगा कि इसमें ट्यूब टायर आपको मिलेगा, because इसमें जो व्हील आपको मिलता है वो आपको स्पोक व्हील यानी तीली वाले व्हील मिलते हैं, जिसकी वजह से इसमें ट्यूब टायर आपको देखने को मिलेगा। बट आफ्टर मार्केट आप इसमें एलॉय व्हील इंस्टॉल करवा सकते हैं। एलॉय व्हील के साथ आप इसमें ट्यूबलेस टायर भी इंस्टॉल करवा सकते हैं। सस्पेंशन के साइड में साइड रिफ्लेक्टर आपको मिल जाता है, जो कि नाइट के टाइम में काफी हेल्पफुल होता है। जो इसका फेंडर है वो आपको फुल मेटल फेंडर देखने को मिल जाएगा, जो कि लुक को भी काफी इनहेंस करता है और ड्यूरेबिलिटी भी आपको काफी बेहतर मिलती है। स्टेनलेस स्टील के इसके व्हील्स आपको मिल जाते हैं, स्पोक व्हील्स। लुक वाइज काफी प्रीमियम लगता है और फेंडर पे जो पेंट क्वालिटी आपको मिलती है वो आपको काफी सुपीरियर क्वालिटी की मिलेगी। फ्रंट का सस्पेंशन आपको हमेशा की तरह 41 mm का टेलीस्कोपिक फॉर्क देखने को मिलेगा, जिसमें 130 mm का ट्रेवल भी देखने को मिल जाता है। तो सस्पेंशन क्वालिटी में कोई चेंजेस आपको नहीं मिलेगा। जो चेंजेस है वो आपको इसके फ्रंट के हेडलैम्प में देखने को मिलेगा। उससे पहले आप यहाँ पे इंडिकेटर देख लीजिए। रेगुलर डिजाइन का इंडिकेटर आपको इसमें मिलेगा, बल्ब वाला रखा गया है, जिसके पीछे आपको क्रोम फिनिश भी देखने को मिल जाएगा। बट अगर आप इसका टॉप वेरिएंट लेते हैं एमराल्ड ग्रीन कलर वेरिएंट, तो उसमें आपको एलईडी विंकर्स मिलते हैं। मेन हेडलैम्प में फुल एलईडी सपोर्टेड हेडलैम्प मिल जाएगा। स्ट्रॉन्ग विजिबिलिटी इसको प्रोवाइड करता है, विजिबिलिटी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। और ये इसके नए अपडेट में भी आते हैं। ऊपर के जो पोजीशन बल्ब हुआ करते थे उन्हें भी अपडेट करके एलईडी कर दिया गया है। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे जो आपको पोजीशन लाइट मिलती है वो भी अब आपको एलईडी ही देखने को मिलेगी। फ्रंट से जो आपको क्लासिक लुक पहले से देखने को मिलता रहा है, वही लुक आपको बरकरार देखने को मिलेगा। पोपोटामस वाला लुक आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे मीटर कंसोल देखेंगे तो meter console semi digital meter console ही आपको देखने को मिलेगा, बट इसमें एक नई चीज ऐड की गई है, वो है गियर पोजीशन इंडिकेटर। तो यहाँ पे आप देख लीजिए गियर पोजीशन इंडिकेटर अब आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। बाकी मीटर कंसोल वही सेमी डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिलेगा। टैकोमीटर आपको एनालॉग मिलता है। छोटा सा डिजिटल कंसोल प्रोवाइड किया गया है जिसमें आप अपना ओडोमीटर, ट्रिप मीटर और लो फ्यूल इंडिकेटर के साथ गियर पोजीशन इंडिकेटर भी देख पाते हैं। मीटर कंसोल सेम डिजाइन का देखने को मिलेगा। सराउंडिंग पे आपको क्रोम की फिनिशिंग भी मिल जाती है। लेफ्ट हैंडल बार पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको इन्फो स्विच मिल जाता है जिससे कि आप मीटर कंसोल में ट्रिप मीटर को सेट कर पाते हैं। Low beam, high beam, passing switch, side indicator switch और हॉर्न स्विच आपको सेम देखने को मिलता है। स्विचिंग क्वालिटी में कोई चेंजेस नहीं किया गया है। यहाँ पे लीवर आपको स्ट्रॉन्ग लीवर देखने को मिलेंगे और इसके जस्ट नीचे आपको यहाँ पे यूएसबी चार्जिंग पोर्ट भी देखने को मिल जाता है जो कि टाइप सी का रखा गया है, तो आईफोन यूजर्स भी आसानी से फोन को चार्ज कर पाएंगे। तो यूएसबी चार्जिंग पोर्ट भी आपको इसमें मिलेगा। राइट हैंडल बार पे engine kill on off start switch और हैजर्ड लाइट स्विच मिल जाता है। स्विचिंग क्वालिटी आपको काफी बेहतर मिल जाएगी। स्टेनलेस स्टील का ट्यूबलर हैंडल बार आपको मिल जाएगा। फ्यूल टैंक देखेंगे तो फ्यूल टैंक के ऊपर आपको ई ट्वेंटी की बैचिंग मिल जाएगी। श्योर हो जाइएगा, लेटेस्ट ओबीडी टू मॉडल है। टैंक का ढक्कन आपको क्रोम फिनिश के साथ देखने को मिलेगा और टैंक कैपेसिटी सेम रखी गई है, थर्टीन लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाएगी। टैंक पे पेंट क्वालिटी आपको काफी बेहतर मिलेगी, काफी प्रीमियम क्वालिटी का पेंट आपको मिलेगा और इसमें आपको गोल्डन कलर की पतली सी स्ट्रिपिंग भी देखने को मिल जाती है जो कि इसके लुक को भी इनहेंस करता है और ग्लॉसी रेड कलर वेरिएंट है तो देखने में ये काफी ज्यादा प्रीमियम लगता है। टैंक के साइड में थाई पैड भी आपको मिल जाते हैं और रॉयल एनफील्ड की ब्रांडिंग भी आपको मिल जाती है जो कि लुक को काफी इनहेंस करता है और फ्यूल इंजेक्शन सप्लाई सिस्टम इसमें आपको मिलता है तो फ्यूल इफिशियंसी भी आपकी काफी बेहतर हो जाती है। Twin down tube spine frame इसमें आपको मिल जाता है डुअल क्रैडल टाइप का, तो ये बाइक की स्टेबिलिटी को काफी अच्छे से मेंटेन करता है और इसमें आपको बीच में हॉर्न भी देखने को मिल जाता है। 349 सीसी का four stroke single cylinder air plus oil cooled B S six phase two engine इसमें आपको मिल जाता है, तो B S six phase two engine मिलेगा। इंजन काफी रिफाइंड हो चुका है और एयर प्लस ऑयल कूलिंग दोनों सिस्टम आपको मिलता है, तो हवा से भी इंजन ठंडा होगा और ऑयल से भी इंजन ठंडा होगा। हीटिंग की प्रॉब्लम काफी हद तक कंट्रोल हो जाती है। 20.2 बीएचपी का मैक्स पावर मिल जाएगा 6100 आरपीएम पे और 27 न्यूटन मीटर का मैक्स टॉर्क मिल जाएगा 4000 आरपीएम पे। पावर और टॉर्क काफी बेहतर है, किसी तरह से लैक नहीं करता है, परफॉर्मेंस काफी बेहतर मिलेगी। ट्रांसमिशन में आपको पांच गियर मिल जाएंगे और जो इसके फुटरेस्ट है वो आपको फोल्डेबल फुटरेस्ट देखने को मिलेंगे। साइड स्टैंड में इंजन कट ऑफ सिस्टम भी आपको मिलेगा। साइड पैनल पे classic 350 की ब्रांडिंग स्टिकरिंग में आपको मिल जाती है और रेड कलर का कॉम्बिनेशन है तो ये देखने में काफी ज्यादा प्रीमियम लगता है। सीट कंफर्ट देखेंगे तो सीट कंफर्ट काफी बेहतर आपको मिलेगा। ब्राउन फिनिश में आपको सीट देखने को मिल जाएगी। Rider की सीट काफी कंफर्टेबल है। पिलियन Rider की सीट थोड़ी सी कम चौड़ी आपको देखने को मिलती है because side side से ये थोड़ी सी राउंड में कर दी गई है तो थोड़ा सा कम कंफर्टेबल मिलेगा अगर आप थोड़े से ज्यादा हैवी हैं तो। और यहाँ पे देखेंगे तो साइड में आपको एक एक्सटर्नल ग्रैब रील मिल जाता है जिसे पकड़ के आप बाइक को मेन स्टैंड में लगा सकते हैं। साड़ी गार्ड प्री इंस्टॉल इसमें आपको मिलेगा और रियर का भी जो फुट रेस्ट है वो आपको फोल्डेबल देखने को मिलेगा, तो गिरने पे टूटने के चांसेस काफी हद तक कम हो जाते हैं। ग्रैब रेल भी आपको इसमें मिल जाता है, ट्यूबलर ग्रैब रेल आपको मिलेगा, जिसपे कवर लगाने के बाद ये और भी ज्यादा खूबसूरत हो जाता है। रियर सेक्शन का जो लाइट वगैरह है वो सेम देखने को मिलेगा, इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। रियर का जो ब्रेक है, रियर में भी आपको डिस्क ब्रेक मिलेगा। रियर में 270 mm का सिंगल पिस्टन फ्लोटिंग कैलिपर का डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगा, बट डुअल एबीएस का सपोर्ट आपको मिल जाएगा, तो ब्रेकिंग आपकी काफी बेहतर हो जाती है। रियर का जो टायर है वो आपको 120 बाई एट्टी का 18 इंच का ट्यूब टायर देखने को मिलेगा, because इसमें स्पोक व्हील मिलता है तो ट्यूब टायर आपको मिलेंगे। बट पीछे वाले टायर की साइज 18 इंच की है, आगे वाले टायर की साइज 19 इंच की रखी गई है। रियर का जो सस्पेंशन है वो आपको twin tube emulsion shock absorber with six step adjustable pre load suspension देखने को मिलेगा, जिसमें 90 एमएम का ट्रेवल भी देखने को मिल जाएगा। सस्पेंशन क्वालिटी काफी बेहतर रखी गई है। स्टेनलेस स्टील का एग्जॉस्ट आपको मिल जाएगा, जो कि देखने में काफी ज्यादा प्रीमियम लगता है। तो कैसी लगी बाइक और कैसी लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में कुछ नए फ्रेश अपडेट के साथ। तब तक के लिए सभी दोस्तों को thank you, नमस्ते, जय हिंद।